वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, पर ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती है सबको वक्त बदलने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जैन धर्म पे। देखिए, जैन धर्म से रिलेटेड जितने भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि आप, आपका महावीर स्वामी के बारे में पूछता है, इनसे संबंधित इनके माता पिता का नाम, इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पे हुई थी और कब इनका जन्म हुआ था, तो ये सारी चीज़ जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और देखिए, इसके साथ जो है हम जैन संगीतों के बारे में चर्चा करेंगे, यानी कि जैन सभाओं के बारे में चर्चा करेंगे और हम जानें कि कौन सी जैन सभा किसके समय में यानी किसके शासनकाल में आयोजित की गई थी और उस समय जो है कौन उसके अध्यक्ष रहे और उसका टाइम पीरियड क्या रहा, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही हम जैन तीर्थकरों के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, जैन धर्म में टोटल चौबीस तीर्थकर हुए, तो इन सभी पे डिस्कस करेंगे और इनके प्रतीक चिन्ह जो है एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से तीर्थकर का कौन सा प्रतीक चिन्ह रहा, तो इस पर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और साथ ही जो है जो जैन धर्म को मानने वाले शासक थे, यानी कि देखिए एग्जाम में प्रश्न पूछा गया कई बार, आपने अगर प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखा होगा तो आपको वहाँ पे प्रश्न मिल जाएगा कि कौन सा शासक जो है ये किस धर्म का मानने वाला था, यानी कि किस धर्म का अनुयायी था। तो जैन धर्म को मानने वाले जितने भी शासक हैं उन पर हम डिस्कस कर लेंगे और जैन धर्म के बारे में, जैन धर्म के त्रिरत्न के बारे में जानेंगे और साथ ही जैन धर्म से रिलेटेड जितने भी टॉपिक होंगे उन सभी को इस एक वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पीडीएफ की लिंक दे रखी है, तो आप जो है पहले वीडियो को पूरा देख लीजिए, उसके बाद पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। और देखिए, अगर आप इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन पर प्रेस कर दीजिए, आपको मेरे अगले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाएगा। और देखिए, वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, To The point discuss करते हैं जैन धर्म के बारे में। और देखिए, जैन धर्म के सारे के सारे फैक्ट जान लेते हैं जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। देखिए, आपका जो पहला प्रश्न बनता है जैन धर्म से यह है कि जैन धर्म के संस्थापक कौन थे। तो देखिए, जैन धर्म के संस्थापक थे ऋषभ देव। और दूसरा प्रश्न है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे। तो देखिए, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे ऋषभ देव जी। तो देखिए, ये दोनों ही प्रश्न एग्जाम में जो है पूछे गए हैं। भारत में कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं बचा जिनमें ये प्रश्न ना पूछा गया हो। अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखा होगा तो इन दोनों में से एक प्रश्न आपको जरूर मिल जाएगा। और देखिए, तीसरा प्रश्न है कि जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ मुख्यतः संबंधित हैं। तो देखिए, ये जो है वाराणसी यानी कि बनारस से संबंधित हैं। और चौथा प्रश्न है कि महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पे हुआ था। तो देखिए, महावीर स्वामी का जन्म जो है ये वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था, ठीक है। और पांचवा प्रश्न है कि महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ पे हुई थी। तो देखिए, महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी पावापुरी में। और छठा प्रश्न आपका है कि तीर्थकर शब्द संबंधित है। तो देखिए, तीर्थकर शब्द जो है ये आपका जैन धर्म से संबंधित है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और देखिए, सातवां प्रश्न है कि जैन धर्म के सबसे अंतिम तीर्थकर कौन थे। तो देखिए, पहला और अंतिम जो है हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो जैन धर्म के सबसे अंतिम तीर्थकर थे आपके महावीर स्वामी, और इनके बारे में अभी हम जो है पूरी डिटेल में जानेंगे। और देखिए, आठवां प्रश्न है कि जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया जाता है। तो देखिए, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए जो है कैवल्य शब्द का प्रयोग किया जाता है।
और नौवां प्रश्न है कि जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए हैं? तो देखिए जैन धर्म में अब तक टोटल चौबीस तीर्थकर हुए हैं। ये प्रश्न जो है सभी परीक्षाओं में पूछा चुका है। और देखिए दसवां प्रश्न है कि पार्श्वनाथ के अनुयायियों को क्या कहा जाता है? तो देखिए जो आपके पार्श्व पार्श्वनाथ हैं ये आपके जैन तीर्थकर थे और इनके जो अनुयायी हैं उनको कहा जाता है निर्ग्रंथ। और ग्यारहवां प्रश्न है कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो देखिए ये प्रश्न भी खूब एग्जाम में पूछा जाता रहा है। तो मैक्सिमम लोग पहला और आखिरी रट के जाते हैं, लेकिन आपको जो है तेईसवें का भी याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे पार्श्वनाथ। और देखिए जैन धर्म के टोटल जो चौबीस तीर्थकर हैं उसको भी मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि कौन कौन से जैन धर्म के जो है चौबीस तीर्थकर रहे हैं। तो अब याद रखना आपको कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे पार्श्वनाथ। और बारहवां प्रश्न है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? तो देखिए जैन धर्म के चौबीसवें और आखिरी तीर्थकर थे महावीर स्वामी। और देखिए महावीर स्वामी के बारे में जान लेते हैं। देखिए महावीर स्वामी का जन्म जो है ये वैशाली के निकट कुंड ग्राम में ज्ञात्रक कुल के प्रधान सिद्धार्थ के यहाँ 540 ईस्वी पूर्व में हुआ था। और देखिए इनकी माता का नाम और उनके पिता का नाम एग्जाम में खूब पूछा था। तो इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ, ठीक है, और इनके माता का नाम था त्रिशला देवी जो कि लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। तो देखिए ये जो आपकी लाइन यहाँ पे दिख रही है इनमें जो है तीन प्रश्न आपके कुल छुपे हुए हैं। पहला ये कि जो आपके महावीर स्वामी हैं इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था वैशाली के निकट कुंडग्राम में। और इनके पिता कौन थे? देखिए इनके पिता जो है सिद्धार्थ हैं जो कि ज्ञात्रक कुल के प्रधान थे। और इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? ये तो आपने जान लिया। इनका जन्म कब हुआ था? तो ये हुआ था 540 ईस्वी पूर्व में। और एक सबसे प्रमुख प्रश्न एग्जाम में बार बार पूछा जाता रहा है कि जो इनकी माता थी त्रिशला देवी, ठीक है, ये कुछ किस कुल से संबंधित थी? तो ये जो है लिच्छवी कुल से संबंधित थी। और जो आपके लिच्छवी राजा थे चेटक, तो चेटक की बहन थी त्रिशला देवी। तो ये सभी फैक्ट याद रखना आपको। देखिए महावीर के पत्नी का नाम भी एग्जाम में पूछा गया है। तो महावीर स्वामी के पत्नी का नाम था यशोदा, और यशोदा से एक पुत्री की प्राप्ति हुई महावीर स्वामी को, और इनकी पुत्री का नाम था प्रियदर्शनी। तो देखिए पुत्री जब बड़ी हुई तो इनकी शादी कर दी इन्होंने, और इनका जो दामाद था उसका नाम था जामाली। तो देखिए यहाँ पे आपको तीन फैक्ट आपको याद रखने हैं। महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा था, इनकी पुत्री का नाम प्रियदर्शनी था, और इनके दामाद का नाम था जामाली। और देखिए जामाली नाम आपको जो है बिल्कुल याद कर लेना है, क्यों? क्योंकि देखिए जामाली जो है ये महावीर का प्रथम शिष्य था, और ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि महावीर स्वामी के पहले शिष्य का क्या नाम था। तो देखिए महावीर स्वामी के पहले शिष्य का नाम था जामाली, जो कि उनका दामाद था, उनकी पुत्री प्रियदर्शनी का पति था। और देखिए सत्रहवां प्रश्न है कि महावीर ने कितने वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया? तो देखिए महावीर स्वामी जो है इन्होंने टोटल तीस वर्ष की उम्र जो है गृह त्याग किया था, और ये प्रश्न भी एग्जाम में खूब पूछा जाता रहा है। तो याद रखना कि महावीर स्वामी ने तीस वर्ष की उम्र में गृह त्याग किया था। और अठारहवां प्रश्न है कि महावीर को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई? तो देखिए ये भी एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है। महावीर स्वामी को जो है आपका ऋजुपालिका नदी, ठीक है, तो ऋजुपालिका नदी के किनारे जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
देखिए इसके बारे में पूरी डिटेल बता देता हूँ। देखिए महावीर स्वामी को 12 वर्ष की कठोर तपस्या के बाद 42 वर्ष की अवस्था में जुम्भी ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे कैवल यानी कि सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो देखिए एग्जाम में अब तक क्या क्या पूछा चुका है। एग्जाम में ये सभी इस लाइन में जितनी भी चीज़ें हैं सब पूछी जा चुकी है। जैसे कि इनको जो है कितने वर्ष की तपस्या के बाद ज्ञान प्राप्त हुआ, तो 12 वर्ष की कठोर तपस्या के बाद इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। और इनको 42 वर्ष की अवस्था में ज्ञान प्राप्त हुआ था। कहाँ पे? जुम्भी ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के किनारे, ठीक है, साल वृक्ष के नीचे। तो ये सभी फैक्ट याद रखना है आपको। और देखिए जो कैवल्य, ठीक है, तो कैवल्य प्राप्त होने के बाद जो महावीर स्वामी हैं इनको केवलिन कहा गया। और कैवल्य का मतलब क्या है? सर्वोच्च ज्ञान, ठीक है। तो सर्वोच्च ज्ञान यानी कि कैवल्य प्राप्त होने के बाद महावीर स्वामी को केवलिन कहा गया। और इनको जिन यानी कि विजेता कहा गया, इनको अहर कहा गया यानी कि योग्य कहा गया, और इनको निर्ग्रंथ कहा गया। और निर्ग्रंथ का मतलब है बंधन रहित। तो ये सभी उपाधियां जो है महावीर स्वामी को दी गई कैवल्य यानी कि सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त होने के बाद। और देखिए महावीर स्वामी की मृत्यु कब हुई थी ये भी एग्जाम में खूब पूछा जाता रहा है। तो देखिए महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में। तो याद रखना है कि महावीर स्वामी की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में हुई थी, बहत्तर वर्ष की उम्र में पावा में। और इक्कीसवां प्रश्न है जैन धर्म में संलेखना का क्या तात्पर्य है। तो देखिए ये भी प्रश्न एग्जाम में खूब पूछा जाता है, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है ये। तो देखिए जैन धर्म में संलेखना का तात्पर्य है उपवास के द्वारा शरीर का त्याग करना। और बाईसवां प्रश्न है कि जैन धर्म में जीव का अंतिम लक्ष्य क्या है। तो देखिए जैन धर्म में जो आपका जीव है उसका अंतिम लक्ष्य होता है निर्वाण की प्राप्ति करना। तेईसवां प्रश्न है कि जैन धर्म के अनुसार यह संसार कितने द्रव्यों से बना हुआ है। तो देखिए जैन धर्म के अनुसार जो संसार है ये कुल छह द्रव्यों से मिलकर बना हुआ है। और ये छह द्रव्य कौन से हैं? देखिए पहला द्रव्य है जीव, दूसरा द्रव्य है पुद्गल यानी कि भौतिक तत्व, तीसरा द्रव्य है धर्म, चौथा है अधर्म और पांचवा द्रव्य है आपका आकाश और आपका छठा द्रव्य है काल। तो इन छह द्रव्यों से संसार बना हुआ है, ऐसा जैन धर्म में कहा गया है। और देखिए जैन धर्म के त्रिरत्न एग्जाम में खूब पूछे जाते रहे हैं। तो देखिए जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। तो फिर से रिवाइज कर दूं, जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। और पच्चीसवां प्रश्न आपका है कि जैन धर्म के अनुसार ज्ञान के कितने स्रोत हैं। तो देखिए जैन धर्म के अनुसार ज्ञान के कुल जो है आपके तीन स्रोत हैं और ये तीन स्रोत हैं प्रत्यक्ष ज्ञान, अनुमान का ज्ञान और तीर्थकरों के वचन का ज्ञान, ठीक है। तो ये सभी तीन ज्ञान के स्रोत हैं जैन धर्म के अनुसार। और देखिए छब्बीसवां पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनेगा सारे फैक्ट को। देखिए महावीर स्वामी जो है इन्होंने अपने जीवन काल में एक संघ की स्थापना की थी और इस संघ में कुल ग्यारह प्रमुख अनुयायी सम्मिलित थे। और देखिए जो आपके ये ग्यारह अनुयायी हैं, ठीक है, इनको बाद में गणधर नाम दिया गया, ठीक है, ये बाद में गणधर कहलाएं। और इससे भी जुड़ी एक खास बात और है, देखिए जो महावीर स्वामी इनके जीवन काल में इनमें से ग्यारह गणधरों में से टोटल दस की मृत्यु हो गई थी और इनमें से केवल एक ही जिंदा बचा था, इसका नाम था सुधर्मण। और देखिए महावीर की जब मृत्यु हो गई तो इनके मृत्यु के बाद जो ये सुधर्मण था, ठीक है, ये जैन धर्म का प्रथम अध्यक्ष बना, ठीक है। तो ये खास बात रखिएगा, एग्जाम में पूछा गया है।
और देखिए जो आपका जैन धर्म है ये आपका जो है कालांतर में जो है दो भागों में डिवाइड हो गया। और पहला भाग आप था आपका था तेरापंथी, ठीक है। तो तेरापंथी को जो है श्वेतांबर के नाम से जाना जाता है और दूसरा है समैया, ठीक है। तो समैया को जो है दिगंबर के नाम से जाना जाता है। तो इसके प्रचलित नाम है श्वेतांबर और दिगंबर। तो याद रखना कि कालांतर में जो है जैन धर्म को दो भागों में जो है डिवाइड कर दिया गया, पहला था श्वेतांबर और दूसरा था दिगंबर। तो आइए श्वेतांबर और दिगंबर के बारे में जान लेते हैं। देखिए भद्रबाहु और उनके अनुयायियों को दिगंबर कहा जा कहा गया और ये जो आपके दिगंबर थे ये दक्षिणी जैन कहे जाते थे। और देखिए जो आपके स्थूलभद्र हैं, ठीक है, तो स्थूलभद्र एवं इनके अनुयायी जो है इनको श्वेतांबर कहा जाता था। और श्वेतांबर के बारे में खास बात है कि श्वेतांबर संप्रदाय के लोग जो है ये सफ़ेद वस्त्र धारण करते थे और जो श्वेतांबर संप्रदाय के लोग हैं इन्होंने ही सर्वप्रथम महावीर की पूजा आरंभ की थी। और देखिए एक और खास बात है, देखिए जैन धर्म के उत्तर भारत में दो प्रमुख केंद्र थे, उज्जैन और मथुरा। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया है कि जैन धर्म के दो प्रमुख केंद्र कौन थे, तो ये थे उज्जैन और मथुरा। तो देखिए ये सारे के सारे पॉइंट एग्जाम में कई बार पूछे गए, तो फिर से रिवाइज कर देता हूँ क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, ध्यान सुनिएगा। देखिए जो आपका जैन धर्म है इसको कालांतर में जो है दो भागों में विभाजित किया गया, पहला था आपका श्वेतांबर और दूसरा था दिगंबर। देखिए दिगंबर कौन थे, दिगंबर थे भद्रबाहु और इनके अनुयायी, और इनको जो है दक्षिणी जैनी कहा जाता था, ठीक है। और साथ ही में जो आपका ये श्वेतांबर है, ठीक है, तो श्वेतांबर जो है ये स्थूलभद्र के अनुयायी थे और जो श्वेतांबर थे इन्होंने ही सर्वप्रथम महावीर स्वामी की पूजा आरंभ की थी और ये सफ़ेद कपड़े धारण करते थे। और दूसरी सबसे खास बात आपको याद रखनी कि भारत में जो है जैन धर्म के दो प्रमुख केंद्र थे, उज्जैन और मथुरा। और देखिए अब हम जान लेते हैं कि जो जैन धर्म है इसके 24 तीर्थकर कौन कौन से थे, क्योंकि इनका नाम एग्जाम में पूछा जाता रहा है और इनके बारे में जो स्पेशल फैक्ट होंगे उनको जो है इसके बाद में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए जैन धर्म के जो पहले तीर्थकर थे इनका नाम था ऋषभदेव और इनको आदिनाथ के नाम से जाना जाता था। देखिए ये प्रश्न जो है आपके सभी परीक्षाओं में पूछा गया है कि किस जैन धर्म के तीर्थकर को आदिनाथ के नाम से जाना जाता था, तो ये आपके हैं ऋषभदेव। और देखिए जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर थे अजीतनाथ, तीसरे थे संभवनाथ और चौथे थे अभिनंदन, पांचवें थे सुमितनाथ, छठे थे पद्मप्रभु, सातवें थे सुपार्श्वनाथ, आठवें थे चंद्रप्रभु, नौवें थे सुविधानाथ और दसवें थे शीतलनाथ, ग्यारहवें थे श्रेयांसनाथ, बारहवें थे आपके वसुमूल, तेरहवें थे विमलनाथ, चौदहवें थे अनंतनाथ, पंद्रहवें थे धर्मनाथ और सोलहवें थे शांतिनाथ, सत्रहवें थे कुंथुनाथ और अठारहवें थे अरनाथ और उन्नीसवें थे मल्लीनाथ, बीसवें थे मुनि सुब्रत और इक्कीसवें थे नेमिनाथ, बाईसवें थे अरिष्ट नेमी और तेईसवें थे पार्श्वनाथ और चौबीसवें थे महावीर स्वामी। तो देखिए इन सब का नाम आपको जो है एग्जाम में नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि ये पूछा भी नहीं जाता है। खासतौर से ऋषभदेव और जो आपके पार्श्वनाथ और महावीर स्वामी, ठीक है, इनसे सबसे अधिक प्रश्न एग्जाम में बनता है, तो इनका नाम याद रखिएगा। बाकी आपके नॉलेज के लिए मैंने जो है चौबीस तीर्थंकर कौन कौन थे इनके बारे में बता दिया। और देखिए एक खास बात है, जो आपके जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर हैं जिनका नाम है अरिष्ट नेमी। देखिए जो अरिष्ट नेमी हैं ये समकालीन थे आपके वासुदेव श्री कृष्ण के। तो एक प्रश्न एग्जाम में ये भी कई बार पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से जैन तीर्थंकर जो है ये भागवत धर्म के वासुदेव श्री कृष्ण के समकालीन थे, तो इनका नाम है अरिष्ट नेमी। ये पॉइंट याद रखना है आपको। और देखिए बात कर लेते हैं कौन कौन से शासक जो है ये जैन धर्म को मानते थे। तो देखिए जैन धर्म के अनुयायी थे आपके उदयन, बिंबिसार, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, वंद राजा, कलिंग नरेश खारवेल और राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष। ये सभी जो है जैन धर्म के समर्थक थे, ठीक है। और देखिए खास बात है जो आपके राष्ट्रकूट नरेश थे अमोघवर्ष, बाद में जो है मतलब पहले तो ये राजकाज संभालते थे, लेकिन बाद में ये जैन संन्यासी बन गए थे और जैन संन्यासी बनने के बाद इन्होंने जो है रत्न मालिका नामक एक ग्रंथ की रचना की थी। तो ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया कि रत्न मालिका की रचना किसने की थी, तो इनका नाम है राष्ट्रकूट नरेश अमोघवर्ष। और देखिए एक प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि जैन धर्म में जो है जो आपके महावीर स्वामी है, ठीक है, तो महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे जैन धर्म के, तो महावीर स्वामी की पहली महिला भिक्षुणी कौन थी? तो देखिए चंपा के शासक दधिवाहन की पुत्री चंदना, ठीक है, तो चंपा के शासक दधिवाहन की पुत्री चंदना जो है ये महावीर की पहली महिला भिक्षुणी थी। इसको याद रखना है हर हालत में आपको, ये प्रश्न जो है समझ लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और देखिए जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है लेकिन आत्मा की मान्यता है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया किस धर्म में जो है आत्मा की मान्यता है या फिर किस धर्म में जो है आत्मा की मान्यता नहीं है। तो अभी आपको दूसरे धर्म से मैं कोरिलेट नहीं करूंगा, अभी आपको केवल जैन धर्म याद रखना है कि जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है लेकिन जैन धर्म जो है आत्मा की मान्यता है। और देखिए थोड़ा सा हम बात करते हैं जैन संगीतियों पे, यानी कि जैन सभाओं पे। देखिए संगीति का मतलब होता है सभा, तो जो आपकी पहली जैन संगीति यानी कि जो प्रथम जैन संगीति है ये आयोजित की गई थी आपकी चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में स्थूलभद्र की अध्यक्षता में पाटलिपुत्र में, और इसका टाइम पीरियड था लगभग 300 ईस्वी पूर्व। देखिए ये प्रश्न एग्जाम में खूब पूछा गया है कि प्रथम जैन संगीति जो है इसके अध्यक्ष कौन रहे और ये किसके शासनकाल में कहाँ पे आयोजित किया गया। तो फिर से रिवाइज कर देता हूँ, जो आपकी पहली जैन संगीति है ये चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में स्थूलभद्र की अध्यक्षता में पाटलिपुत्र में लगभग 300 ईस्वी पूर्व में आयोजित किया गया था। और अब बात करते हैं हम द्वितीय जैन संगीति की। देखिए जो आपका द्वितीय संगीति है ये सभा जो है आपका देवर्धि क्षमा श्रवण के नेतृत्व में गुजरात के वल्लभी में नामक स्थान पर जो है आयोजित किया गया था छठवीं शताब्दी में। तो देखिए इन दोनों के पीरियड में जो है काफ़ी अंतर है, ये 300 ईस्वी पूर्व में आयोजित किया गया था और जो आपका दूसरा संगीति है ये छठी शताब्दी में आयोजित किया गया था। ये दोनों ही डेट एग्जाम में आपको देखने को मिल जाते हैं, तो इनको याद रखिएगा। और देखिए एक खास बात और है, जो आपका द्वितीय जैन संगीति हुई थी, ठीक है, यानी कि द्वितीय जैन सभा हुई थी, इसी संगीति में जो है जितने भी आपके जैन ग्रंथ हैं, ठीक है, उनको लिपिबद्ध किया गया था छठी शताब्दी में।
और देखिए कुछ जैन तीर्थकर हैं, उनके प्रतीक चिन्ह जो है एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो उन पे हम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से आपका कम से कम एक से दो नंबर एग्जाम में जुड़ जाएगा। देखिए पीसीएस के एग्जाम में जो है चार पांच ऐसे जैन तीर्थकरों का नाम दे देगा और उनके प्रतीक चिन्ह दे देगा, उनको मैच करने के लिए देता है। तो आपको जो है जितने मैं बता रहा हूँ सभी याद रखना है। देखिए इनमें जो कलर्ड वाले हैं यही एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, बाकी ये जो ब्लैक वाले हैं ये कम पूछे जाते हैं, लेकिन आप कंप्लीट स्टडी करेंगे तो एग्जाम में कुछ भी पूछ ले तो आप सारे प्रश्नों का जवाब दे देंगे। तो आइए बता दूँ मैं आपको। देखिए जो आपके ऋषभ देव थे इनका प्रतीक चिन्ह था सांड, अजीतनाथ जी थे इनका प्रतीक चिन्ह था हाथी, संभवनाथ का प्रतीक चिन्ह था घोड़ा, सुपार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह था स्वास्तिक, शांतिनाथ का प्रतीक चिन्ह था हिरण, नेमिनाथ का प्रतीक चिन्ह था नीलकमल, अरिष्ट नेमी का प्रतीक चिन्ह था शंख और पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह था सर्प, महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह था सिंह। तो इन सबके प्रतीक चिन्ह आपको याद रखने हैं। और इनमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ऋषभदेव, अजितनाथ, संभवनाथ, पार्श्वनाथ और महावीर स्वामी का। तो ऋषभदेव का जो है प्रतीक चिन्ह था सांड, अजीतनाथ का प्रतीक चिन्ह था हाथी, संभवनाथ का प्रतीक चिन्ह था घोड़ा, पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह था सर्प और महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह था सिंह। तो इन सभी प्रतीक चिन्हों को आप याद रखिएगा, इसको जो है आप अलग से कहीं नोट भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो देखिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया है तो इसको लाइक कर दीजिए और लाइक करने के बाद इसको शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप में, ताकि और भी छात्र जो है इस वीडियो को देख के इससे लाभान्वित हो सके। और देखिए कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि आपको अगला वीडियो जो है ये किसका चाहिए, ठीक है, मतलब टॉपिक बता दीजिए, मैं उस पर जल्दी ही वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। और देखिए आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and best of luck for all your upcoming examination. Thank you.